ओम सिरी गनी सायन अमदूस्तू एस्ट्रू समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 25 नवंबर सनिवार के रासी फल के बारे में कि यह दिन मकर राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पापूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के यंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सके चलि दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मकर राशी वालों के लिए सनीवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पोजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज अचानक धनलाब प्राप्ति के आपके लिए अनेको योग बन रहे हैं और आपकी परियसानियां दूर हो सकती हैं आप अपने करम पर भरोसा रखते हुए अपने कामकाज को बहतर दिशा देने का प्रियास करें जिससे समय के नुसार आपको अच्छी सफलता प्राप्त हो सके दोस्तो सातिषाथ उननती से संबन्दित किसी सुब समाचार की आज आपको प्राप्ति होगी आधियत्मक छितर से जुड़े किसी अनुभवी व्यक्ति का सानिध्य आज आपको प्राप्त होगा विध्यारती अपने लक्ष के प्रती एकागर चित रहेंगे तथा उसका पैणाम भी उनको उचित प्राप्त होगा दोस्तो साती सात जो काम पिछले कुछ समय से रुके हुए थे या अठके हुए थे उनके आज पूरे होने के योग बन रहे हैं आपकी योगता पर प्रती बाग खुलकर लोगों के सामने आईगी अपने प्रती दिंदियों पर सफलता और आज आपको विजय प्राप्त होगी आप अपनी दिंचरिया वे आदतों का विशेश रुक से अवलेकन कर रहे हैं जिससे आपके व्यक्तित्व में आश्चार्य जनक निखार आएगा संतान किशिक्षा वे केरियर आदी से संबंदित भी कोई बड़ा निर्णे आज आप ले सकते हैं विद्यार्तियों की पढ माधान होगा जिससे सभी लोग राहत महसूस करेंगे आप भी अपनी कोशल शम्ताओं का भरपूर इस्तमाल करें बड़े बजरुगों का आशिरवाद वेक्रिपा भी आज आपके ऊपर बनी रहेगी स्वास्त में भी सुधार आने से आप अपने अंदर एक नही उर्जा म महसूस करेंगे और पूरे आत्म विश्वास के साथ अपने कालरे के प्रती ध्यान देना सुरू करेंगे किसी रिष्टेदार से संबंदित कोई सुब समचार मिलने से बन में प्रफुल लता रहेगी दोस्तों साथी साथ आप लोग वहवार कुशल होते हैं आप बुद्ध हो सकता है दोस्तों आज सामाजिक मान सम्मान प्राप्त होने की संभावना कम है इसलिए किसी भी कारे को इस्तिरता और गंबिरता पूरवक करें जिससे आपको क्यामियाबी और सम्मान प्राप्त हो सके सगे संबंदियों से संबंद खराब होने की भी संभावना बन रही है धन संचे करने का आज प्रियास विफल हो सकता है साफधान रहें साथी साथ आर्थिक मामलों में भी साफधानी बरतनी की आपको आवश रखता है भाईयों से संपत्ती वे बटवारे संबंदित विवाद का हल किसी की मदद से हो जाएगा आप से संबंदों को ना बिगाड़ें युवा वर्ग अपने केरियर के साथ किसी प्रिकार का समझोता ना करें साथी साथ आज आज आपको अपने क्रोध वे आक्रोस पर काबू रखना आवश रखें कई बार जल्दवाजी वे अति उत्सा में बनाया गया खेल बिगड सकता है जिससे परिवारिक सुक्षांती भी प्रबाबित हो सकती है अपने लक्ष के प्रती पैनी नजर रखना आपके लिए अति आवश शक है साति सात अजनवी वे ऐ परिचित लोगों से वेवार वे लेंदेन में सावधानी बढ़ते हैं आप किसी साजिस या फिर सड्यंतर का शिकार भी हो सकते हैं इसलिए बहतर उपाई यह हैं कि आप बुरे लोगों की संगती से दूर ही रहें बड़े बुजरगों के स्वास्थ का भी आपको ध्यान रखने की आवश रकता है साति सात व्यर्थ के कारों में धन खर्च होने के भी योग प्रवल्लता से बने हुए हैं भूमी या वाहन को लेकर भी कोई बड़ा कर्ज आपको लेना पड़ सकता है इसलिए अपने आर्थिक इस्तिती को ध्यान में रख कर ही खरीदारी संबंदित योजनाई बनाएं तो आप के लिए बहतर रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसी रहने वाली हैं दोस्तो दामपत्य जीवन को लेकर इस्तितियां काफी अच्छी रहने वाली हैं जीवन साती के साथ मधूर संबंद होने के साथ साथ आपको उनका शैयोग भी प्राप्त हो सकता है घर परिवार की शुक्ष विदा के प्रती आज आपकी प्रात्मिकता रहेगी पती पत्नी के बीच संबंद मदूर रहेंगे परंतु संतान का कोई जिद्धीपन या नकारात्मक रविया आपकी चिंताओं का कारण बन सकता है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका वैवेसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो वैपार के विस्तार संबंधी नई संभावना पर विचार होगा अपना पूरा जोस मार्केटिंग में तथा अपने प्रोडेक्स के प्रमोर्शन में लगाएं नोकरी में अधिकारी आपके काम से संतुष्ट रहेंगे और से कर्मियों का भी आज आपको पूरा सहयोग मिलेगा साती सात कार्रे विस्तार की योजना भी कार्रे रूप में प्रणित होगी परन्तु उस योजना पर पुन्हें परिक्षन जरूर करें साती सात नोकरी में हलकी फुलकी परिसानियां भी आएंगी परंतु आप अपनी बुद्धिमता और विवेक से सभी परिसानियों का हल बहुती सांति पूर्ण धंग से ढून लेंगे किसी बड़े अधिकारी या राजनितिक व्यक्ति के साथ आपकी मुलाकात से आपके काम बहुती आसानी से बन सकते हैं परंतु के इमामलों में आपका स्वाबिमान आपकी उन्नती में बादख बन सकता है इसलिए अपने वहवार को थोड़ा लचीरा बना कर रखें यह ध्यान रखना आपके लिए अतियावशक है कि आपकी कोई महतपूर्ण व्यवसाइक गतिविदी आज लीक हो सकती है करमचारियों की गति विदियो पर आज आप नजर रखें परंतु जद ही इस्तितियां काबू में आ जाएंगी इसलिए आप पूरे जोस से अपने काम के प्रती एका गर्चित रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तो अत्यादिक मेहनत की वज़े से ठकान वे दर्द जैसी समस्यां उत्पन हो सकती हैं साथी साथ जादा गरिष्ट वे तला भुना भूजन खाने से भी आपको परेज करना होगा अन्यथा पेट से सम्बंदित समस्यां उत्पन हो सकती हैं इसलिए आप सुपाच्य भूजन करें और साथ साथ अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें सुस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशे शुपाय क्या है दोस्तो आज आप इशनान आदी से निर्वत रहोने के बाद एक काटोरी में थोड़ा सरसो का तेल लें इसके बाद आप उसमें अपना चेहरा देखें फिर आप उस सरसो के तेल का किसी जवतमंद को दान भगवान शनिदेव का ऐसमनार करते हुए अवश्य करें जा दोस्तो ऐसा करने मात्र चेही भगवान शनिदेव बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे यो भी आपके जीवन में परिशानिया चल रही हैं समस्त परिशन यो कंत करेंगे और आपको जल्द ही सुब फलो की प्राप्ती होंगी और आपके सभी कारें बहुत यासानी से बनते चले जाएंगे दोस्तो भगवान शनिदेव का असिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्ष में जै शनिदेव अवस प्राप्त